जोहार, जय Mulnivasi में संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. संविधान दिवस के अवसर पर न्यायपालिका की स्वतंत्रता के मुद्दे पर बोलते हुए सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस M.B. Lokur ने सवालिया सवालिया लहजे में कहा कि हाई कोर्ट से इतने जजों और मुख्य न्यायाधीशों का तबादला क्यों किया जा रहा है। The leaflet द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में जस्टिस लोकुर बोल रहे थे, जिसका शीर्षक था undermining the idea of India which way forward. उन्होंने कहा कि सितंबर के महीने में जजों के 34 तबादले हुए, क्या ये जरूरी था? इतने जजों का तबादला क्यों किया गया? क्या हाई कोर्ट के स्तर पर जज पर्याप्त नहीं है और इसलिए उन्हें स्थानांतरित करने की आवश्यकता है? चीफ जस्टिस का तबादला किया जा रहा है। जस्टिस लोकुर ने चीफ जस्टिसों के तबादले और हाईकोर्ट में नियुक्ति से इनकार करने के उदाहरणों की चर्चा की और उन्होंने कहा कि हाईकोर्ट के चीफ जस्टिसों के ट्रांसफर की प्रणाली को खत्म कर दिया जाना चाहिए। जस्टिस लोकुर ने आगे कहा कि मानवाधिकारों के व्यापक दायरे में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता एक ऐसी चीज है जिस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। उन्होंने इस पर टिप्पणी करते हुए कहा कि न्यायपालिका देश में कुछ मानवाधिकारों के उल्लंघन के मामलों पर प्रतिक्रिया क्यों नहीं दे रही है। उन्होंने आगे कहा कि लोग एक साथ सालों तक जेल में रहते हैं, कभी-कभी तो दशकों तक जेल में रहना पड़ता है। उन्होंने पूछा, क्या वे जमानत के हकदार नहीं है? उन्हें किसी ऐसी चीज के लिए जेल में रखा गया है जो उन्होंने अनजाने में की है, लेकिन गलत तरीके से उसको बताया जा रहा है। संविधान दिवस के मौके पर बोलते हुए जस्टिस लोकुर ने सिफारिश की और कहा कि हर दो साल में लंबित और खाली पदों जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए मुख्य न्यायाधीशों का एक कॉन्फ्रेंस आयोजित किया जाना चाहिए। जस्टिस लोकुर ने कहा कि जब तक हमारे पास एक ऐसी न्यायपालिका नहीं होगी जो खड़ी हो सके, बोल सके और आत्मनिरीक्षण कर सके, तब तक हमारा संविधान एक दस्तावेज बनकर रह जाएगा, जिस पर हम हर साल 26 नवंबर को चर्चा किया करेंगे। संबोधन के अंत में जस्टिस लोकुर ने कहा कि उनकी राय में भारत के विचार को बनाए रखने के लिए स्वतंत्र न्यायपालिका जरूरी है। हाईकोर्टों के जजों के तबादले का मामला तब जोर पकड़ गया जब Madras HighCourt के मुख्य न्यायाधीश JusticeSanjibBanarjee को MeghalayaHighCourt में स्थानांतरित करने का प्रस्ताव सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने केंद्र सरकार के पास भेज दिया और केंद्र ने भी उसे स्वीकृति दे दी।
4 जनवरी 2021 को जस्टिस बैनर्जी ने मद्रास हाईकोर्ट का चार्ज लिया था। वह पहले कलकत्ता हाईकोर्ट में जज थे। वैसे तो वह नवंबर 2021 को ही रिटायर्ड होने वाले थे, मगर उनका कार्यकाल दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। अब वे नवंबर 2023 को रिटायर्ड होंगे। उनके मद्रास हाईकोर्ट से मेघालय हाईकोर्ट में स्थानांतरण का निर्णय काफी विवादों में रहा। कॉलेजियम के इस निर्णय का मद्रास बार एसोसिएशन तथा मद्रास हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश जिन जिनके एक केस पर हाल ही में जय भीम नाम की एक शानदार फिल्म बनाई गई थी, ऐसे जस्टिस के चंद्रू ने विरोध भी किया। इसके अलावा 200 से ज्यादा वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम को 12 पन्नों का एक खत भी लिखा था, लेकिन उसका उन पर कोई असर नहीं हुआ। जस्टिस बैनर्जी इस साल के शुरुआत में ही मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने थे और उन्होंने कई ऐसे फैसले तथा टिप्पणियां की थी जिसकी वजह से केंद्र की भाजपा सरकार को शर्म से सिर झुकाना पड़ा था। कोरोना की दूसरी लहर में ही उन्होंने केंद्र सरकार को आड़े हाथों लेने का काम किया था। चुनाव आयोग ने पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव कराए और उनमें किसी प्रकार से कोविड नियमों का पालन नहीं कराया गया। नतीजन हजारों लोगों की मृत्यु हो गई। इस पर मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस संजीव बैनर्जी ने ही चुनाव आयोग के अधिकारियों पर हत्या का मुकदमा दायर करने की बात कही थी। इतना ही नहीं तो मेडिकल के नीट परीक्षा पर रोक लगाने का फैसला भी जस्टिस संजीव बैनर्जी का ही था। इसके अलावा केंद्र के नई नए आईटी रूल्स पर रोक लगाने का भी काम जस्टिस बैनर्जी ने ही किया था। मद्रास हाई कोर्ट के जिस बेंच ने तमिलनाडु सरकार को प्रेस काउंसिल ऑफ तमिलनाडु बनाने के निर्देश दिए, उनकी अगुवाई जस्टिस संजीव बैनर्जी ही कर रहे थे। ऐसा करके उन्होंने प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के अकार्यक्षमता को सामने लाने का काम किया था। धर्म का अधिकार व्यक्ति के जीने के अधिकार के ऊपर नहीं है, बल्कि वह उसके अधीन है। पुडुचेरी में पुडुचेरी चुनाव में भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा आधार कार्ड के डेटा का गलत इस्तेमाल, इन सारी टिप ये सारी टिप्पणियां भी जस्टिस संजीव बैनर्जी ने ही की थी। इतने सारे फैसले सरकार के विरोध में करने वाले जस्टिस संजीव बैनर्जी का तबादला विवादास्पद होना स्वाभाविक था। वह एक पनिशमेंट के तहत उनका तबादला किया गया है, ऐसा भी माना जा रहा है। मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा हर साल लगभग पैंतीस हजार केसेस की सुनवाई होती है, जहां पर उनसठ न्यायाधीश काम करते हैं। तो वही मेघालय हाई कोर्ट में हर साल लगभग 900 केसेस की ही सुनवाई की जाती है और वहां पर केवल चार न्यायाधीश काम करते हैं।
ऐसे में जस्टिस बैनर्जी का Madras HIGHCOURT से MeghalayaHighCourt में किया गया तबादला उनका डिमोशन माना जा रहा है, ना कि प्रमोशन। सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम इसी तरह से न्याय व्यवस्था को डिस्टर्ब करने का काम करते आ रहा है। कॉलेजियम पर जातिवाद के तो आरोप लगते आ रहे हैं, उसी के साथ ही केंद्र सरकार के पक्ष में काम करने के भी आरोप, कई सारे आरोप उन पर होते रहे हैं। ऐसे में उम्मीद यह थी कि सर्वोच्च अदालत के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एन वी रमन्ना इन बातों पर रोक लगाने की पहल करेंगे, मगर वह भी उसी नक्शे कदम पर चलते हुए दिखाई दे रहे हैं।